नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। मेरे चैनल vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में पुरुषोत्तम मास के महात्म्य का छठवां अध्याय सुनाऊंगी। पांच अध्याय में पहले आपको सुना चुकी हूँ। छठवें अध्याय में गोलोक में विष्णु जी ने भगवान श्री कृष्ण से किस प्रकार मलमास के दुख का वर्णन किया, यह कथा है। तो आइए कथा प्रारंभ करते हैं। नारद जी बोले, हे पाप रहित ऋषिवर, विष्णु भगवान ने गोलोक में जाकर क्या किया, सो कृपा करके मुझसे कहिए। श्री नारायण बोले, हे नारद, अधिक मास सहित विष्णु जब गोलोक में गए तब वहां जो हुआ सो कहता हूँ, सुनो। गोलोक में मणियों के खंभों से सुशोभित सुंदर ज्योति धाम को विष्णु भगवान ने दूर से ही देख लिया। उस ज्योति धाम से इतना प्रकाश निकल रहा था कि भगवान विष्णु की आंखें चकाचौंध हो गईं, जिससे उनके नेत्र बंद हो गए। तब थोड़े थोड़े नेत्र खोलते हुए अधिक मास को अपने पीछे करके धीरे धीरे चलते भगवान श्री कृष्ण के मंदिर के पास पहुंचकर वे अधिक मास सहित विष्णु बड़े आनंदित हुए। तब हरि के द्वारपालों ने उठकर उन्हें प्रणाम किया। फिर उन्होंने ज्योतिर्मय भगवान के द्वार में अपने मिचे हुए नेत्रों से ही प्रवेश किया और वहां जाकर शीघ्र ही पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण को नमस्कार किया। रत्न जटिल सिंहासन पर गोपियों के बीच में बैठे हुए ऐसे श्री कृष्ण के सन्मुख खड़े हुए रमानाथ विष्णु जी हाथ जोड़कर बोले, गुणों से परे गोविंद, अद्वितीय, अव्यक्त, नाश रहित, विग्रहवान, गोपेश, गोपवेशधारी, बाल्यावस्था वाले, शांत गोपीनाथ, मन को हरने वाले, नवीन मेघ के समान श्याम रूप वाले, करोड़ों कामदेवों के समान सुंदर, वृंदावन में रासमंडल में बैठे हुए पीताम्बरधारी, सौम्य मूर्ति, तिरछी मनोहर आकृति वाले, रासलीला के स्वामी, रासवासी, रासोल्लासित, दो भुजा वाले, हाथ में मुरली धारण करने वाले, पीले वस्त्र पहनने वाले अच्युत भगवान मुझ पर प्रसन्न हो। इस प्रकार श्री कृष्ण महाराज की स्तुति करके तथा नमस्कार करके श्री विष्णु जी उनकी आज्ञा से रत्न जटित सिंहासन पर बैठ गए। ऋषि नारायण बोले कि विष्णु जी द्वारा किया गया यह स्तोत्र पाठ प्रातः काल उठकर जो मनुष्य पढ़ेगा उसके सब पाप नष्ट होंगे और, और खोटे स्वप्न दिखने पर भी उसका फल अच्छा ही मिलेगा तथा पुत्र पौत्र की वृद्धि करने वाली गोविंद की भक्ति प्राप्त होगी। अपकीर्ति का नाश होकर निरंतर श्रेष्ठ कीर्ति बढ़ेगी। तदंतर श्री कृष्ण चरणारविंद में कांपते हुए मलमास से विष्णु जी ने प्रणाम करवाया। तब श्री कृष्ण भगवान ने पूछा कि यह कौन है, यह किस लिए आया है और क्यों रो रहा है? इस गोलोक में कोई कष्ट नहीं भोगता। गोलोकवासी सदा आनंद में मगन रहते हैं, स्वप्न में भी कोई दुष्ट वार्ता नहीं सुनते। हे विष्णु, यह मेरे आगे दुखित नेत्रों से आंसू बहाता हुआ थर थर कांपता हुआ क्यों खड़ा है? ऋषि बोले, नवीन मेघ के समान मनोहर श्याम शरीर वाले गोलोकनाथ के वचन सुन विष्णु भगवान सिंहासन से उठकर आदि से लेकर अंत तक मलमास के दुख को सुनाने लगे। श्री विष्णु बोले, हे वृंदावन चंद्र, हे श्री कृष्ण, हे मुरलीधर, यह मलमास है, इसके कष्ट मैं आपके आगे कहता हूँ, इसका कोई अधीश्वर नहीं है, इस कारण इसे मैं यहाँ लाया हूँ। आप इसके दुख को दूर करो। यह अधिक मास सूर्य की संक्रांति से रहित है, त्याज्य है, अपूज्य है और शुभ कर्मों में सदा वर्जित है। स्वामी रहित होने से इस मास में स्नान दान नहीं करने से सभी वनस्पतियों, लताओं, बारह महीनों ने, कलाओं, काष्ठाओं, क्षणों, उत्तरायण, दक्षिणायन, संवत्सरों आदि ने अपने अपने स्वामियों के गर्व के बल पर इसका अत्यंत अपमान किया है। इसलिए इस दुखाग्नि के कारण इसने मरने की ठान ली है। तब अन्य दयालु पुरुषों की प्रेरणा से यह मेरे पास आया। हे ऋषिकेश, इस शरणार्थी ने कांपते हुए, रोते हुए अपने समस्त दुखों को हमारे सामने खोलकर रख दिया है। इसके महादुख को आपके बिना अन्य कोई निवारण नहीं कर सकता। इस कारण इस अनाथ को हाथ पकड़कर आपके पास लाया हूँ। आप दूसरों के दुखों को दूर करने वाले हो, अतः इस संतप्त को आनंद युक्त कर दो। हे जगतपते, आपके चरण कमल प्राप्त करके कोई शोकाकुल नहीं रहता। वेद वेत्ताओं का ऐसा वचन मिथ्या कैसे हो सकता है? अब इसका दुख दूर करना आपका कर्तव्य है। मैं सब काम काज छोड़कर इसे लेकर यहाँ आया हूँ। मेरा आना सफल कीजिए। अपने स्वामी के सन्मुख कोई बात बार बार नहीं करनी चाहिए, ऐसा नीति शास्त्र के जानने वाले पंडित जन कहते हैं। इस प्रकार अधिक मास की सब कष्ट गाथा श्री कृष्ण भगवान से कहकर श्री विष्णु भगवान हाथ जोड़कर श्री कृष्ण के मुख कमल को खड़े हुए निहारने लगे। आगे ऋषिगण बोले, हे सूत जी, आप श्रेष्ठ वक्ता हो, आप दीर्घ काल तक जीवित रहें, आप सेवन करने योग्य हैं, ताकि हम आपके मुखारविंद से हरिलीला रूपी कथा अमृत को सदा पीते रहें। हे सूत जी, विष्णु और श्री कृष्ण का संवाद विश्व का कल्याणकारी है। फिर गोलोकवासी श्री कृष्ण ने क्या कहा और क्या बताया वह कहिए। हे सूत जी, नारद जी ने ऋषि नारायण से क्या पूछा सो कहें, क्योंकि परम भागवत नारद जी के प्रति कहा हुआ नारायण का वचन हम सब तपस्वियों के लिए औषधि के समान है। छठे अध्याय की कथा यहीं तक थी। आगे की कथा हम सातवें अध्याय में सुनेंगे। पुरुषोत्तम मास की सभी कथाएं आपको मेरे चैनल पर एक अलग प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप जाकर सुन सकते हैं। और बहुत सारी और भी जानकारियां आपको मेरे चैनल पर मिलेंगी जिससे आप अपनी कठिनाइयों को दूर कर सकते हैं। बहुत सारे शास्त्रों में बताए गए उपायों को मैं आप तक पहुंचाती रहती हूं, बहुत सारे मंत्रों के बारे में बताती रहती हूं और बहुत सारे मंत्र 108 बार जप भी आप सुन सकते हैं। तो इसी प्रकार शास्त्रोक्त उपयोगी जानकारियों के लिए मेरे चैनल से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण।